दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Smile Ride पे और आज अपने साथ है Bajaj Chetak.
Chetak में आपको कंप्लीट एलईडी सेटअप दिखने वाला है। यहाँ पे एलईडी हेडलैम्प के साथ पावरफुल रिंग डीआरएल मिलेंगे। फ्रंट में एलईडी इंडिकेटर्स आते हैं रियर के साइड में। रियर में जो टेल लैम्प है उसी में इंटीग्रेटेड आपको इंडिकेटर्स दिखेंगे, जो बहुत यूनिक डिज़ाइन है। इटालियन दिखता है ये। Premium फील आता है इसका। वैसे इस वेरिएंट का नाम भी Premium TecPac है। वैसे जो ये गोल्डन कलर है इसका नाम है हेज़लनट। ये इसकी स्मार्ट की है, ये आपके पास रहेगी तभी आप चेतक को ऑपरेट कर सकते हो। सो रखते हैं इसको अपने जेब में। इस चाबी की मदद से आप गाड़ी को 30 मीटर के अंतर में ढूंढ पाओगे। यहाँ एक मल्टीफंक्शनल पावर बटन है। लॉन्ग प्रेस करोगे तो हैंडल लॉक हो जाएगा। एक बार प्रेस करेंगे गाड़ी अनलॉक हो जाएगी। सिंगल प्रेस से चेतक अभी न्यूट्रल मोड पे है। कंसोल भी ऑन हो चुका है इसका। एस चेतक रेट्रो थीम पे बना है, इसलिए ये सब राउंड दिया गया है यहाँ पे रेट्रो लुक्स के लिए। इसके बटन्स मुझे ओला के बटन से अच्छे लगे, ऑपरेशंस काफ़ी स्मूथ है इसके। आगे वीडियो में इसके फीचर्स एक्सप्लोर करेंगे। यहाँ पे ये जो डिस्प्ले मिलने वाला है फुल डिजिटल और कलरफुल है। यहाँ पे टाइम, स्पीड, रेंज, आपका बैटरी परसेंटेज, ओडो और सिंगल ट्रिप है यहाँ पे। और एसओसी मतलब बैटरी परसेंटेज होगा आपका। जैसा आप देख सकते हो 64% है अभी बैटरी। जब आप गाड़ी चालू करते हो ये न्यूट्रल पे रहेगी। सो जब आप डी बटन प्रेस करोगे ब्रेक दबा के, तब आपको दिखेगा ये ड्राइव मोड में आ चुकी है और इको मोड ऑन है इसका। आप मोड के बटन से इसका मोड भी चेंज कर सकते हो, जो कि दूसरा मोड है स्पोर्ट्स मोड। फिलहाल ये इको में है। बढ़ते हैं इसके लेफ्ट स्विच बोर्ड की तरफ। यहाँ पे आपको दिखेगा अपर डिपर का बटन, लाइट ऑन और ऑफ का बटन, देन ये नेक्स्ट प्ले पॉज बटन और ये हॉर्न है इसका, और ये left indicator on off switch. देखते हैं इसके राइट साइड के स्विचेस। ये ड्राइव मोड है जो आपको ब्रेक दबा के ऑपरेट करना है। फिर नेक्स्ट ये रिवर्स मोड है। ये मोड्स हैं इसके जिसे आप चेंज कर सकते हो, लेफ्ट साइड का इंडिकेटर। और इस बटन से आप स्टोरेज ओपन कर सकते हो। जैसे सिंगल प्रेस करोगे फ्रंट स्टोरेज ओपन हो जाएगा इसका। क्लोज करते हैं इसको, और इस बटन को अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो सीट ओपन हो जाएगा आपका। चेक करते हैं इसका स्टोरेज। सो जगह काफ़ी है, एक हाफ फेस हेलमेट बैठ सकता है इसमें, और आपकी छोटी पर्स। सो आप मेरे हाथ से अंदाज़ा लगा सकते हो इसके साइज़ का। ओला से थोड़ा छोटा लगा मुझे, एस मैं ओला का ओनर हूँ। यहाँ पे लाइट भी मिलेगा आपको, सो उसकी कोई दिक्कत नहीं है।
और चार्जिंग भी आपका यहीं पे है। सो ये रबर कवर है, रिमूव करके यहाँ पे आप चार्ज करेंगे इसको। ये इसका 220 वैट का 5 एम्पेयर का थ्री पिन चार्जर है। क्लोज करते हैं इसको और करते हैं सीट को बंद। सीट काफ़ी स्मूथली बंद होता है और इसमें ऑटो लॉक भी है, सो आपको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है वैसे। चलते हैं इसके फ्रंट स्टोरेज की तरफ, देखते हैं वहाँ पे हमें क्या मिलता है। सो ये है चार्जर इसका, यूएसबी चार्जर, ये फर्स्ट एड किट और ये इसका टूल किट है। यहाँ पे सारे इक्विपमेंट्स है, आप देख सकते हो, अच्छे से लगा के रखा हुआ है। दूसरे साइड में एक कंपार्टमेंट है जहाँ पे आप फ़ोन या कुछ छोटा मोटा रख सकते हो। सो क्लोज करते हैं इसको। बात करते हैं इनके टायर्स की, तो हमें दिखते हैं यहाँ पे एमआरएफ के टायर्स 90 बाई 90, 12 इंच के टायर्स हैं ये। ये डिस्क मिलती है, कॉम्बी ब्रेकिंग के साथ आता है और फ्रंट में हमको सिंगल साइडेड सस्पेंशन दिखता है फॉर सॉफ्ट हैंडलिंग। यहाँ पे हमें स्टील एलॉय व्हील्स देखने मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिंगल साइडेड सस्पेंशन है, सो दूसरे साइड में कुछ नहीं है और ये ऐसे लुक्स आते हैं, बहुत सुंदर आता है। आते हैं इसके रियर में, यहाँ पे भी एमआरएफ के टायर्स है, 90 बाई 100 साइज़ है, 12 इंच के ही टायर मिलेंगे आपको स्टील एलॉय व्हील्स के साथ। ड्रम ब्रेक्स आते हैं यहाँ पे। रियर में भी आपको सिंगल साइडेड मोनोशॉक ही देखने मिलने वाला है। Premium वेरिएंट में आपको 3.2 किलोवाट की बैटरी मिलेगी और 4.2 किलोवाट का मोटर है इसमें। गाड़ी चलाते वक्त मैं बताऊंगा आपको इसके फीचर्स। ये आपको लेडीज फुटरेस्ट मिलेगा इसमें। फिर यहाँ पे आपको मेन स्टैंड भी मिलने वाला है जो कि Premium में आता है। और इसके पिलियन फुटरेस्ट भी मुझे मजबूत लगे ओला के कंपैरिजन में। इसकी सीट लेंथ इनफ है दो जनों के लिए। मैं बैठ के आपको प्रॉपरली दिखाता हूँ। मेरे पैर रीचेबल है, फ्लैट फुट है अच्छे से। इसका सीट स्ट्रक्चर जो है ओला से बहुत अच्छा है। ओला की सीट का लेंथ इतना ही है, बस वो वाइड है। चलिए इसे चला के देखते हैं। ऐसा ओला ओनर जब मैं इसको चला रहा हूँ तो इसकी मोटर मुझे मैच्योर और थोड़ी लीनियर लगती है as compare to my Ola, but Ola feels more responsive. वहाँ पे वो स्पीड कैचअप भी बहुत जल्दी करती है। यहाँ पे एकदम मैच्योरली जैसे पेट्रोल स्कूटर होता है वैसे यहाँ पे स्पीड आपको मिलेगा और बहुत लीनियर है ये। सो जर्क्स नहीं है बिल्कुल भी, जैसे आप एक्सलेट करो या ना करो। इको is good. Sports में आपको थोड़ा सा स्पीड अप मिल जाता है, बट ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों में। वैसे इसकी स्क्रीन थोड़ी ब्राइट हो सकती थी और, क्योंकि धूप में ये ना के बराबर दिखती है मुझे। वैसे जो अपडेट आने वाला है इसका, उसमें 5 इंच टीएफटी स्क्रीन मिलने वाला है। इसके मिरर शेप जो है बहुत कूल लगे मुझे। आपको कैसे लगे मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हाँ, और सबसे important feature hill hold assist, जो जब चढ़ान पे आप अचानक से रुकोगे आपको ब्रेक दबाने की ज़रूरत नहीं है, गाड़ी खुद को होल्ड करके रख सकती है ये। सो that feels good और ब्रेक्स भी अच्छे हैं इसके। मुझे बहुत अच्छा लगा ये चेतक एक्सपीरियंस। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए मुझे।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thank you guys.